एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं ज़्यादा खा रहे हैं। पहले भोजन और दूसरे भोजन में आठ घंटे का अंतर होना चाहिए। आपको जो भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ हैं, उनमें से कम से कम 50 प्रतिशत छह हफ़्ते में ठीक हो जाएँगी।
नमस्कारम सदगुरु। भारत में पवित्र दिनों पर उपवास रखने की परंपरा प्राचीन समय से चली आ रही है, लेकिन बहुत से भारतीयों को लगता है कि ये अवैज्ञानिक और अतार्किक है। लेकिन अब उपचार से होने वाली ऑटोफेजी पर हुए शोध को नोबेल पुरस्कार दिया गया है। मैं खुद इस साल कभी कभी उपवास रखने लगा हूँ। तो ऐसे फ़ायदेमंद पुरानी परंपराओं को दकियानूसी क्यों बताया जाता है? और फिर पश्चिमी समर्थन मिलने के बाद तुरंत लागू किया जाता है।
क्योंकि आपकी त्वचा का रंग सही नहीं है। मैं मैं इस बारे में 40 सालों से बोल रहा हूँ, ठीक है? और मैंने हज़ारों लोग देखे हैं जो स्वस्थ और खुशहाल हो जाते हैं, सिर्फ़ इसलिए कि वे हर समय ईंधन नहीं भरते रहते जबकि टंकी बह रही हो। योग केंद्र में सभी लोग सुबह दस बजे खाते हैं और शाम को सात बजे। हम बहुत सी शारीरिक गतिविधियाँ करते हैं। आश्रम के अंदर गाड़ियाँ नहीं हैं, वो एक बड़ी जगह है, सभी या तो चलते हैं या साइकिल चलाते हैं। डाइनिंग हॉल जाने के लिए भी एक किलोमीटर चलना पड़ता है, ऑफ़िस जाने के लिए भी आधे से एक किलोमीटर चलना पड़ता है। इस तरह लोग हर समय शारीरिक काम करते रहते हैं। तो हर कोई दोपहर साढ़े तीन या चार बजे तक काफ़ी भूखा होता है, वे काफ़ी भूखे होते हैं, लेकिन हमने उसे जीवन का एक हिस्सा बना लिया है, क्योंकि पेट खाली होना और भूख लगना दो अलग अलग चीज़ें हैं। भूख मतलब आपकी ऊर्जा का स्तर कम हो रहा है,
But empty stomach is a good thing.
लेकिन पेट खाली होना अच्छा है। योग विज्ञान में, और आज आधुनिक विज्ञान भी इससे सहमत हो रहा है, लेकिन जो हम अपने अनुभव से जानते हैं वहाँ तक पहुँचने के लिए आप करोड़ों डॉलर खर्च करेंगे, क्योंकि शोध सिर्फ़ इसी बारे में है कि कितने लाख डॉलर। यह ऐसा ही है। आपका शरीर और आपका दिमाग सबसे अच्छे से तभी काम करता है जब आपका पेट खाली हो। तो हम हमेशा सुनिश्चित करना चाहते हैं कि हम इस तरह से खाएँ कि हम चाहे जितना भी खाएँ, हमारा पेट ज़्यादा से ज़्यादा दो से ढाई घंटे में हमेशा खाली हो जाए।
तो हम हमेशा भूखे सोने जाते हैं। लोगों को लगता है कि वे सो नहीं सकते, सो सकते हैं। औसतन 25 सालों तक औसतन मैं बस ढाई से तीन घंटे सोया। इन दिनों मैं थोड़ा ज़्यादा सो रहा हूँ। मैं साढ़े तीन से साढ़े चार घंटे के बीच सो रहा हूँ, जबकि मैं बहुत ज़्यादा यात्राएँ कर रहा हूँ। बहुत ज़्यादा यात्राओं से मेरा मतलब है, अगर मैं अगले कुछ दिनों की यात्रा बताऊँ तो आप कुर्सी से गिर जाएँगे। हाँ, क्या मैं आपको बताऊँ? नहीं, ज़रूरी नहीं है। क्योंकि अगले दस दिन में मैं पाँच अलग अलग देशों में रहूँगा। वहाँ मुझे नहीं पता कितने कार्यक्रम होंगे, हर तरह के कार्यक्रम। तो आप ये सिर्फ़ इसलिए कर पाते हैं क्योंकि आप ज़रूरत से ज़्यादा नहीं खाते। ये बहुत महत्वपूर्ण है। हर कोई दो बार खाता है, मैं आमतौर पर सिर्फ़ एक बार खाता हूँ। शाम को साढ़े चार पाँच बजे, क्योंकि मुझे पसंद नहीं कि मैं प्लेट के सामने बैठकर चिंता करूँ कि कितना खाना है। मुझे अच्छे से खाना पसंद है। तो अगर मैं शाम साढ़े चार या पाँच बजे खाता हूँ तो फिर अगले दिन ही खाता हूँ। क्या ये काफ़ी है? क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? हेलो? मैं आपके मरीजों जैसा नहीं दिख रहा, है ना? मैं आपके पास नहीं आऊँगा। क्योंकि शरीर में कोई भी ज़रूरी सुधार और शुद्धि तब होती है जब आपका पेट खाली हो। यह बहुत ज़रूरी है, वरना कोशिकाओं के स्तर पर शुद्धि नहीं हो पाती। आप चीज़ें इकट्ठी करते हैं, फिर हर तरह की परेशानियाँ होती हैं। पहली चीज़ है शरीर में आलस्य। आलस्य के कई स्तर होते हैं। अगर आपने उन सभी पर ध्यान न दिया हो तो जितना समय आप सोते हैं वो आलस्य है। आप सभी यहाँ सोने आए हैं या हेलो? जीने के लिए, है ना? यहाँ मतलब यहाँ नहीं, मेरा मतलब है जीवन में। आप जीना चाहते हैं या
The intention of life is to live, isn't it?
जीवन जीना चाहता है, है ना? लेकिन क्योंकि आपने अमेरिकी डॉक्टरों की बात की, तो यह अब यहाँ भी शुरू हो गया है। सभी अमेरिकी डॉक्टर्स कहते हैं आपको कम से कम सात से आठ घंटे सोना चाहिए। इसका मतलब है आपके जीवन के एक तिहाई हिस्से में आपको सोना चाहिए। दो तीन घंटे और टॉयलेट, नहाने और खाने वगैरह में चले जाते हैं। तो आपके जीवन का पचास प्रतिशत हिस्सा बस रखरखाव में चला गया। मान लीजिए आपके पास एक मोटरसाइकिल या कार है जो एक महीने में एक बार सर्विस के लिए जाती है, तो उसे रखना ठीक है, मगर वो महीने में पंद्रह दिन की सर्विस लेती हो तो ये परेशानी है, है कि नहीं? बहुत से लोगों ने अपने सिस्टम को परेशानी बना लिया है क्योंकि उनका अपना शरीर उनके जीवन में एक बहुत बड़ी रुकावट है। वो जो भी करना चाहते हैं उनका शरीर उन्हें करने नहीं देता। तो इसके कई पहलू हैं। एक महत्वपूर्ण पहलू यह है कि जितना खाना चाहिए लोग उससे कहीं ज़्यादा खा रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्हें कहा जाता है कि आपको ज़्यादा खाना चाहिए वरना आप कमज़ोर हो जाएँगे। नहीं, अपने शरीर को ठीक रखने का एक तरीका है।
आज हर कोई कम ईंधन लेने वाली कार और मोटरसाइकिल बनाना चाहता है। इसका मतलब क्या है? अगर मशीन कुशलता से चलेगी तो कम ईंधन खर्च होगा, है ना? तो अगर यहाँ बैठे हुए आप बहुत आराम में हैं तो ये कम ईंधन लेगी। अगर आप हर समय ऐसे होंगे
If you <laughs> like this all the time, then it'll consume more fuel, it'll want you to eat.
तो ये और ज़्यादा भोजन मांगेगी, ये आपको विवश करेगी। तो ये नया नाम इंटरमिटेंट ईटिंग आपको देखना चाहिए। अमेरिका में लोग हमारे कार्यक्रमों में आते हैं। हमारे कार्यक्रम 10 से 12 घंटे चलते हैं। तो लेकिन वे कुछ बिस्किट या कुछ और लाते हैं। वे कहते हैं, मुझे शुगर प्रॉब्लम है, इसलिए मुझे खाना पड़ता है। मुझे खाना ही पड़ता है। मैं कहता हूँ, आप बस यहाँ रहिए, आप नहीं मरेंगे। मैं सुनिश्चित करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे कार्यक्रम में कोई मर जाए, ठीक है? <laughs> मैं ये सुनिश्चित करूँगा, पहले दिन नहीं नहीं, मुझे खाना पड़ेगा। तीसरे दिन तक वे सब कुछ छोड़ देते हैं, बारह घंटे बिना भोजन के बैठते हैं और वो बिल्कुल ठीक रहते हैं। देखिए, सेहत ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप बाहर से बनाते हैं। सेहत आपको भीतर से पैदा करनी होती है। अगर कुछ परेशानी हो तो आप बाहरी मदद ले सकते हैं। हर समय अगर आपको कोई परेशानी है मतलब क्या? आप एक खराब मशीन है। हाँ? हर समय आपको कोई परेशानी है, क्यों? इसे ऐसे नहीं डिज़ाइन किया गया है। इसे सेहत के लिए बनाया गया है। आपके शरीर की हर कोशिका को सेहत पैदा करने के लिए बनाया गया है है ना? वे सभी सेहत पैदा करने के लिए मेहनत कर रही हैं, सिवाय आपके। तो योग में कम से कम आठ घंटों के अंतराल की सलाह दी जाती है। एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच आठ घंटे का अंतर होना चाहिए। अगर आप ऐसा करें तो आप देखेंगे कि आपकी आधी स्वास्थ्य समस्याएँ, आपको जो भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ हैं, उनमें से कम से कम 50 प्रतिशत छह हफ्तों में चली जाएँगी। अगर आप कुछ और चीज़ें करें जो आपको फ़िलहाल थोड़ी कठोर लग सकती हैं, अगर आपके जीवन में कोई छोटा योग अभ्यास है या कोई ध्यान की प्रक्रिया है तो आप देखेंगे कि नब्बे प्रतिशत समस्याएँ चली जाएँगी। दस प्रतिशत अगर फिर भी रहती हैं तो उनका उपचार हो सकता है। फ़िलहाल हेल्थ केयर सिस्टम कुछ ऐसा हो गया है। मुख्य रूप से जहाँ भारी इंश्योरेंस पॉलिसी होती हैं। लोग हर तरह का कचरा खाते हैं और पीते हैं और डॉक्टर को जाकर कहते हैं, मुझे ठीक करो। यह ऐसे काम नहीं करता।